Hello guys and welcome to the another video lecture of Naayan Sir tutorials. So आज इस वीडियो लेक्चर में जो चीज़ हम देखेंगे वो रहेगा about the development of monocot embryo. इसके पहले हमने डाइकोट एम्ब्रियो के बारे में देख लिया था। अब Development of Monocot embryo में सबसे पहले रहेगा हमारा zygot. ये जो zygot होता है गाइस, उसके अपर एंड को हम कहेंगे चलाजल एंड, और जो इसका जो, अ, अपोजिट एंड या लोअर एंड रहेगा उसको हम कहेंगे माइक्रोपाइल एंड। अब होता क्या है दोस्तों, इस zygot के अंदर में होता है division which is nothing but the transverse division. इस चीज़ को ध्यान में रखना है। transverse division से ये जो zygot रहेगा ये थ्री सेल्ड स्टेज में डेवलप हो जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान में रखना है कि मोनोकॉट में zygot थ्री सेल स्टेज में डेवलप होता है, लेकिन वही डायकॉट में zygot टू सेल स्टेज में डिवाइड होता है। ओके, अब ये जो थ्री सेल्ड है इसमें आपको तीन सेल्स मिल गए, अपर सेल, मिडल सेल और लोअर सेल। जो अपर सेल रहता है इसे हम कहते हैं terminal cell, जो मिडल सेल रहेगा इसको मिडल सेल ही कहेंगे, और जो लोअर सेल रहता है उसे हम कहते हैं Basal सेल। ओके, अब इन सब का फंक्शन देखते हैं। Basal सेल का काम क्या है, ये सिर्फ और सिर्फ नरिशमेंट और न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करने का काम करता है और आगे चल के ये swollen हो जाता है, एनलार्ज हो जाता है। लेकिन वही हमने डायकॉट में देखा था कि Basal सेल क्या बनाता है दोस्तों, एम्ब्रियो बनाने का काम करता है। अब मिडल सेल का काम क्या है, middle cell is very very important cell, because middle cell सारे इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स को फॉर्म करने का काम करता है, जैसे radicle, suspensory cells, epicotyl, hypocotyl and plumule को। और वही जो terminal cell रहता है ये क्या करता है, ये सिर्फ और सिर्फ cotyledons को बनाने का काम करता है। और इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान में रखना है, cotyledons यहाँ पर बहुत बहुत थिन होते हैं, पेपरी थिन हो रहते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या होता है, इस थ्री सेल स्ट्रक्चर में कि इनका जो स्ट्रक्चर रहेगा वो फिर से डेवलप होना स्टार्ट हो जाता है। terminal cell में आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल लेयर फॉर्म हुई है, because यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अपर सेल्स में डिवीजन हुआ। लेकिन वही जो मिडल सेल है दोस्तों, यहाँ पर जो डिवीजन हुआ है वो पूरी तरह से हुआ है, मतलब यहाँ पर जितने भी सेल्स हैं वो in all the direction divide हुए हैं और रैपिडली डिवाइड हुए, जिस वजह से यहाँ पर सेल्स भर भर के आपको नजर आते हैं। ओके, और वो जो Basal सेल रहता है वो एनलार्ज हुआ है, swollen हुआ है, बाकी उसमें कोई भी चेंजेस नहीं आते हैं। terminal cell को अब कहते हैं cotyledon. ओके, अब नेक्स्ट क्या होता है कि यहाँ पर cotyledon वाला पोर्शन और मिडल सेल वाले पोर्शन में आपको चेंजेस नजर आते हैं। तो वो चेंजेस कुछ इस तरीके से नजर आते हैं कि cotyledon ऐसे डेवलप हो जाता है, जो मिडल सेल रहता है अब उसे हम कहते हैं एम्ब्रियोनल सेल या एम्ब्रियोनल एक्सेस, और जो Basal सेल रहता है वो वैसे का वैसे नजर आता है। ओके, एक चीज़ आपको दिखाई दे रही होगी कि जो cotyledon है वो कुछ अंदर की तरफ चले गया है इनसाइड द मिडल सेल, और उसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, कॉटिलिडनरी नोड, जो आपको नेक्स्ट डायग्राम में नजर आ रहा होगा। अब दिखाई दे रहा है आपको कि जो मिडल सेल है दोस्तों, यहाँ पर बहुत से चेंजेस नजर आते हैं आपको। जैसे वहां पर आपको एक रेड कलर का डॉट ऊपर में नजर आ रहा होगा, उसको हमने कहा plumule, और इस plumule की कवरिंग या फिर उसको एक शीथ कवर करके रखते हैं, प्रोटेक्टिव कवरिंग, उसको हमने क्या कहा, कोलियोप्टाइल।
और वही जो उसके अपोजिट में आपको Radical नजर आ रहा है, नीचे में रेड कलर का डॉट, उसको जो कवर कर, कवर करके रखता है उसको हमने कहा कोलियोराइजा। और उसी के बाजू में आपको नजर आता है suspensory cells. और वही जो cotyledon वाला पोर्शन है उसके एक कवरिंग नजर आ रही होगी आपको ऑरेंज कलर में, और उस कवरिंग को हमने क्या कहा, स्क्यूटेलम। इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखनी कि cotyledon in case of monocot embryo यहाँ पर आपको endosperm बिल्कुल भी नजर नहीं आता है। और ये जो cotyledon रहता है वो एम्ब्रियोनल या middle cell के अंदर में थोड़ा सा अंदर तक जाता है और उसे हम कहते हैं कॉटिलिडनरी नोड। कॉटिलिडनरी नोड के ऊपर में आपको दिखाई देता है epicotyl और उसके नीचे में आपको दिखाई देता है hypocotyl in yellow and green colour. अब नेक्स्ट क्या होता है कि ये जो suspensory cells होते हैं दोस्तों और जो अ, basal cell रहता है आपका ब्लू कलर का, ये डीजनरेट हो जाते हैं, मतलब वहाँ पे आपको नजर ही नहीं आते। अभी हमने पहले ही पढ़ा था कि जो cotyledon होता है in case of monocot embryo does not consist of any reserve food material, मतलब इसके पास में ना कोई endosperm रहता है। तो फिर ये cotyledon इस एम्ब्रियोनल वाले पोर्शन को या फिर इस middle cell वाले पोर्शन को नरिशमेंट प्रोवाइड करता कहाँ से है, ये क्वेश्चन हमारे मन में अराइज होता है। Because dicot में तो cotyledon ही एम्ब्रि-, अ, endosperm प्रोवाइड करता है, तो cotyledon अब endosperm कहाँ से प्रोवाइड करता है वो हम देखेंगे in case of the monocot seed, because monocot seed, अ, अ, देखते हैं in case of the maize में। तो यहाँ पर आपको क्या दिखाई देता है कि जो अपर वाला जो लेयर है in case of this maize seed, उसे हमने क्या कहा है, सीड कोट या फ्रूट वॉल। और वही जो उसके अंदर में ब्लू कलर की नजर आ रही है आपको लेयर, उसे हमने क्या, उसे हम कहेंगे एल्यूरॉन लेयर। इस एल्यूरॉन लेयर के अंदर में प्रेजेंट क्या होता है दोस्तों, प्रोटीनिशियस endosperm. और वही इस मेज सीड में आपको दो कंपार्टमेंट दिखाई दे रही है, एक है स्टार्ची endosperm वाला और एक है जिसके अंदर में आपका एम्ब्रियो और cotyledon वाला पोर्शन है। ओके, अब ये जो रेड कलर की लेयर जो आपको नजर आ रही है जो दोनों कंपार्टमेंट को डिवाइड कर रही है, उसे हमने क्या कहा, एपिथेलियम। इस चीज को ध्यान में रखना है। अब ये जो स्टार्ची endosperm है यही उस एम्ब्रियो को क्या करता है, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। लेकिन कैसे, ये जो स्टार्ची endosperm रहता है दोस्तों, it get digested with the help of some hormones and enzymes. और उस डाइजेशन के बाद में ये जो स्टार्ची endosperm रहता है ये ट्रैवल करता है और या, या ये मूव करता है from epithelium into the cotyledon. Okay, तो ये cotyledon में जैसे ही मूव करता है, cotyledon क्या करता है, उसको सप्लाई कर देता है टुवर्ड्स द एम्ब्रियोनल एक्सिस या एम्ब्रियो में। और इस तरीके से क्या होता है दोस्तों, उस monocot embryo का होता है डेवलपमेंट, because यहाँ से स्टार्ची endosperm मूव करता है cotyledon और cotyledon से वो, अ, मूव करता है इनसाइड द embryo. और इस तरीके से क्या होता है दोस्तों, development of the monocot embryo. Thank you so much, please like, subscribe and share my channel.